नमस्कार दूस्तु घरेलू नुस की चैनल में आपका स्वागत है दूस्तु आप लोग हमारी चैनल को आज यू सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और सेर कीजिए दूस्तु आम बहुत से लोगों को बहुत ज़ादा पसंद है लेकिन वे आम खाने के बाद गुटली को बेकार समझते हैं और उसे फैक देते हैं अगर आपको फाइदा पता चल जाए तो आप कभी भी आम की गुटली को नहीं फैकोगे आम सभी फलो का राजा है ये तो सभी जानते हैं जितनी मिठास आम में होती है उतने ही फाइदे आम की गुटली में होते हैं आईए फाइदे जानते हैं बवसीर रोग बहुत ज़ादा तेजी से फैल रहा है ये बिमारी बहुत दर्द देती हैं बवसीर के रोगी अपनी ये समस्या किसी के साथ सेयर नहीं करते हैं क्योंकि ये सर्म महसूस करते हैं अगर आपको भी ये समस्या है तो आप आम की गुठली लें और उसे बारीक पीस कर चूरन बना लें उस चूरन को छाच में मिला कर पियें ऐसा करने से आपकी खोनी बवसी बीर्थी खो जाएगी ये समस्या होती कैसे है बवसीर रोग होने के महुत से मुख्य कारण है जैसे रात को देर तक जागना सुभे देर तक सोना ज्यादा समय तक गाड़ी चलाना मेहनत ना करना अराम ज्यादा करना बाहर की चीजे खाने से जो हरी सब्जिया कम खाते हैं उनको भी बावासीर हो सकती है झाल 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 झाल